सब्सक्राइब कीजिए hashtag Hindi यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकॉन को ताकि आपको हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले।
बीजेपी की सहयोगी पार्टी शिवसेना ने एक बार फिर मोदी सरकार पर निशाना साधा है। शिवसेना ने अपने मुखपत्र सामना में लिखा है कि बीजेपी को 2019 लोकसभा चुनाव में नोटबंदी जैसा झटका लगेगा। सेना ने कहा है कि लगभग सभी राज्यों में चुनावी हवा विपक्षी गठबंधन के पक्ष में बह रही है और पिछले डेढ़ साल से लोगों ने अपना मन बना लिया है कि वे भाजपा को एक तगड़ा झटका देंगे। अब से जुमलों का गुलदस्ता मुरझा जाएगा। वहीं शिवसेना ने एनआरसी के मुद्दे पर उनका समर्थन किया है। हालांकि शिवसेना ने अप्रत्यक्ष रूप से मोदी सरकार पर निशाना साधते हुए सवाल भी किया है और कहा है कि असम से विदेशी नागरिकों को बाहर निकालने वाली सरकार कब डेढ़ लाख कश्मीरी पंडितों की घर वापसी का साहस दिखाएगी। सेना ने कहा, विदेशी नागरिकों को चुनकर बाहर निकालने का काम देशभक्ति का है और ऐसी हिम्मत दिखाने के लिए हम केंद्र सरकार का अभिनंदन कर रहे हैं। गौरतलब है कि 2019 के लोकसभा चुनाव को लेकर सभी प्रमुख दलों ने सियासी गणित बिठाना शुरू कर दिया है। इस बीच बीजेपी के नेतृत्व वाले एनडीए के लिए चौंकाने वाली खबर आ रही है। जानकारी के मुताबिक एनडीए में शामिल शिवसेना के अध्यक्ष उद्धव ठाकरे टीएमसी प्रमुख और पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी की मेगा रैली में शामिल हो सकते हैं। बता दें, अविश्वास प्रस्ताव पर शिवसेना ने वॉकआउट कर लिया था। दोस्तों इस वीडियो पर आपकी राय हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें और ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट पाते रहने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।